हेलो यूट्यूब फैमिली, आप देख रहे हैं Jordan Gardening World. आपका मेरे गार्डनिंग चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। क्या आपने कभी लकड़ी की राख का प्रयोग अपने पेड़ पौधों में किया है? पौधों में राख का प्रयोग करें, यह मुफ्त का फंगिसाइड, कीटनाशक और खाद है। सबसे अच्छी बात तो यह है कि यह ऑर्गेनिक है। लकड़ी की राख का प्रयोग आप अपने पेड़ पौधों में कैसे करें, लकड़ी की राख से आपके पौधों को क्या-क्या फायदे होंगे या क्या नुकसान होगी, आज के वीडियो में हम इसी बात पे बात करेंगे। लकड़ी की राख का आप यूज़ तीन तरीके से कर सकते हैं, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले राख को आप छान लें, जिससे बड़े टुकड़े अलग हो जाए। छलनी की मदद से इसे छान कर आप स्टोर करके भी रख सकते हैं। राख के बड़े टुकड़ों को आप ड्रेनेज होल को ढकने के लिए कर सकते हैं। राख कार्बन के काफ़ी अच्छे स्रोत है, तो आप अपने अडेनियम या कैक्टस के प्लांट की मिट्टी जब तैयार कर रहे हैं तो उसमें राख के बड़े टुकड़ों को डाल सकते हैं। लकड़ी की राख को यूज़ करने का सबसे पहला तरीका है छिड़काव। आप लकड़ी की राख का छिड़काव अपने पौधों में करें। पौधों में जितने भी प्रकार के कीड़े लगे हो इस राख से वे भाग जाएंगे। देखिए इस पौधे में कितना अधिक कीड़ा लगा हुआ है। यह रहड़ का प्लांट है जिसकी मैंने कटिंग की थी। पौधे में राख का छिड़काव करने का सबसे अच्छा समय है आप सुबह में इसका प्रयोग करें, जब पत्तियों में ओस गिरा हो। ओस के कारण राख पत्तियों में चिपक जाती है और कीट इन्हें नुकसान नहीं पहुंचा पाती। महीने में एक बार पौधों में लकड़ी के खाद का प्रयोग करें। लकड़ी के खाद को यूज़ करने का दूसरा तरीका है, आप गमले की मिट्टी को कोड़ाई करके राख को इसमें डाल दें। राख मिट्टी को भुरभुरा बनाने का काम करता है। यदि आपके गार्डन में चिकनी मिट्टी है तो आप राख का यूज कर सकते हैं या फिर आप किसी भी प्रकार की मिट्टी में राख का यूज कर सकते हैं। आठ इंच के गमले में मैं दो चम्मच राख ले रही हूँ। इसे महीने में एक बार अपने गमले के मिट्टी को कुड़ाई करके राख डालें। राख फफूंदी नाशक है। यदि आपके गमले के ऊपर की मिट्टी में हरे रंग की फफूंदी लगी है तो भी आप राख का प्रयोग कर सकते हैं। राख का प्रयोग करते ही वे फफूंदी सारे साफ हो जाएंगी।
ये मेरा कोल्ड ड्रिंक का बोतल है जिसमें ये अस्टर के पौधे लगे हुए हैं। छोटे छोटे बोतलों में भी काफ़ी सुंदर फूल खिलते हैं। देखिए अस्टर के फूल काफ़ी सुंदर लग रहे हैं। इसमें मैं आधा चम्मच से भी कम राख डालूँगी। आप गमले के हिसाब से ही राख डालें, ज़्यादा राख डालने से भी प्लांट ख़राब हो सकते हैं। लकड़ी के राख को यूज़ करने का तीसरा तरीका है, जब आप गमले की मिट्टी बना रहे हैं तब उसमें राख डालें। लकड़ी के राख में पोटेशियम, कार्बोनेट, फास्फोरस, मैग्नीशियम और जस्ता जैसे पोषक तत्व पाए जाते हैं। लकड़ी की राख का यूज़ करने से पौधों में फल फूल अच्छी मात्रा में खिलते हैं। देखिए मैं प्रोटीन मिक्स में दो चम्मच राख को डाल दी हूँ और ठीक से मिक्स कर रही हूँ। दोस्तों एक सिक्के के दो पहलू होते हैं, अगर किसी चीज़ से फ़ायदा होता है तो नुकसान भी होता है। लकड़ी की राख का प्रयोग ज़्यादा नहीं करना चाहिए, ज़्यादा यूज करने से जड़ों के विकास में समस्या आ सकती है। गुलाब, आलू, आम, नींबू के पौधे में लकड़ी की राख का छिड़काव नहीं करना चाहिए। ऐसे पौधे एसिडिक मिट्टी पसंद करते हैं। लकड़ी का, का राख डालने से मिट्टी एल्कलाइन बन जाता है। आप टमाटर, मिर्चा, बैगन, खीरा में यह राख डाल सकते हैं। ऐसे पौधे लकड़ी के राख को काफ़ी पसंद करते हैं। आप भी अपने होम गार्डन में लकड़ी के राख का प्रयोग कर सकते हैं। आप गोबर के उपले का राख, पत्तों का राख, कोयले का राख भी यूज़ कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ दोस्तों आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो please like, share and subscribe. मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक ले bye bye friends, take care, thanks for watching this video.